हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने प्यारे से YouTube channel think with ink में। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं atmospheric refraction. तो आप सभी ने तो refraction जैसे कि लेंस में refraction कैसे होता है और ग्लास स्लैब में, प्रिज्म में, इन सब में आपने refraction पढ़ा कि किस प्रकार से refraction होता है। आज हम लोग पढ़ने वाले atmospheric refraction, यानी कि एटमॉस्फेयर में refraction से रिलेटेड कौन कौन से फिनोमेनाज होते हैं, उन सभी के बारे में विधिवत चर्चा करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो कुछ ऐसे छः सात एग्जाम्पल्स हम लेकर आए हैं जो कि हमारे डेली लाइफ से जुड़े हुए होते हैं, जो कि refraction से ही संबंधित हैं। तो पहला एग्जाम्पल है twinkling of stars due to change in refractive index of air with temperature. तो आपने देखा होगा कि जो जब रात होती है तो तारे क्या होते हैं, झिलमिलाते हैं, चमचमाते हैं, इसी चीज़ को क्या कहते हैं हम लोग, twinkling कहते हैं। तो twinkling of star जो होता है इसके पीछे का कारण क्या है, अपना atmospheric refraction. यानी कि अगर इन जो, जो सात घटनाएँ, जो सात फिनोमेना हैं, ये अगर तुमसे पूछ ले कि ये सारे, ये सारी की सारी चीज़ें क्यों होती है, तो आपको क्या बताना है कि refraction की वजह से होती हैं। अगला देख लो, advance sunrise and delayed sunset. यानी कि होता क्या है कि तुमको लगता है कि जब सवेरे उठते हो तो तुमको लगता है कि जो, अ, सन हो गया है वो राइज हो गया, यानी कि सूरज उग आया है, लेकिन वो तुमको दो मिनट पहले दिखाई देता है, लेकिन वो रियलिटी में भी उगा नहीं है। वही चीज़, वही कंडीशन कब होती है, जब सूरज डूबता है, यानी कि जब सन, सन का सेट होता है तो तुमको लगता है सूरज डूब गया है, लेकिन वो दो मिनट बाद डूबता है। तो ये सब किसके पीछे होता है, तो ये भी refraction की वजह से ही होता है। अगला एग्जाम्पल है, a person's leg appears to be short when standing in a tank. अब जैसे मान लो आपके घर में कोई एक टंकी है, अब आ-, आप उस टंकी में गए और आपका दोस्त आपके साथ है, आपने क्या किया कि टंकी में जाके इसे घुस गए। अब आपके दोस्त को पता क्या लगेगा कि आपके दोस्त को लगेगा कि जो तुम्हारे पैर हैं वो काफ़ी ज़्यादा छोटे हो गए हैं। ये किसकी वजह से है, ये बस refraction की ही वजह से है। यह सारी की सारी जो फिनोमेना हैं ये हमारे, अ, डेली लाइफ से रिलेटेड फिनोमेना है और इसके पीछे का, अ, कारण क्या है, बस refraction ही इसके पीछे का कारण है। अगला एग्जाम्पल लिखा है, a print book letters appears to be raised when glass slab placed over it. कहने का मतलब है कि जैसे जो ग्लास स्लैब होता है जो कि कांच का एक होता है, अगर मान लो तुम अभी किताब से पढ़ रहे हो, अगर उसके ऊपर जाके रख दो तो जो क-, किताब में जो लेटर्स लिखे हैं वो थोड़ा ऊपर की ओर उठ जाएँगे। ऐसा किस लिए होता है, refraction की वजह से होता है। तो एक हाँ जो ये लिखा है ना अगला वाला, lemon size seems to be larger on putting in a glass of water. गर्मी के समय में क्या होता है कि आप नींबू पानी पीने जाते होगे कहीं अपने दोस्त के साथ, तो आपने देखा होगा कि जो मतलब जो नींबू पानी लगाए हुए होते हैं वो क्या होता है कि उनके पास ग्लास में पानी भरा हुआ होता है और उसमें वो नींबू रखे रहते हैं, तो आपको लगता है कि नींबू काफ़ी बड़ा है, तो नींबू का साइज उतना ही होता है, बस refraction की वजह से क्या होता है कि जो वहाँ से लाइट आती है वो ऐसा लगता है कि दूसरे डायरेक्शन से आती है refraction के समय में, बस उसी जगह क्योंकि मीडियम चेंज हो जाता है। जो नींबू की लाइट, जो जिस, ग्लास में नींबू रखा है, उसमें भर, भरा है पानी, तो वहाँ का जो मीडियम होता है वो होता है वाटर, और वाटर से उस नींबू यानी कि उस ऑब्जेक्ट से जो लाइट आती है वो वाटर से होते हुए एयर में आती है, यानी कि refraction तो होगा ही, जाहिर सी बात है, इसलिए हमको लेमन का साइज क्या होता है, बड़ा दिखाई देता है। अगला एग्जाम्पल लिखा है कि when we put pencil partly in a water the part of the pencil which is in water is slightly displaced. जैसे कि मान लो ये मेरे, मेरे पास क्या है, मार्कर है, अगर इस मार्कर को मैं क्या करूँ, एक मग्घे में जाके आधा डुबो दूँ, केवल इतना पार्ट, तो जब इतना पार्ट डुबो दूँगा तो ये मार्कर हमको बिल्कुल सीधा नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि जो डूबा हुआ पार्ट है वो हल्का सा आगे की ओर चला जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि refraction की वजह से जो यहाँ से जो रेज आएँगी, जो पार्ट डूबा हुआ है वहाँ से जो रेज आएँगी वो refraction को सफ़र करते हुए आएँगे। कैसे आएँगे refraction को सफ़र करते हुए? इस जो डूबा हुआ पार्ट है इस ऑब्जेक्ट से जो रेज आएँगी वो पहले तो वाटर मीडियम से एयर मीडियम में आएँगी, तो जो रेज हैं वो तुमको लगेगा कि रेज यही डायरेक्टली जो मार्कर है वहीं से नहीं आती है, वो उससे थोड़ा हट के आती है। इसलिए हमको क्या लगता है कि जो पेंसिल है या कोई मार्कर है, ठीक है, जब हम उसको स्लाइटली मतलब पार्टली क्या है वाटर में डुबोते हैं तो वो हमको थो-, थोड़ा सा तिरछा दिखाई देता है। ये सारे के सारे जो फिनोमेना हैं सब atmospheric refraction की वजह से ही होते हैं। तो ऊपर के जो दो फिनोमेना लिखे हैं, twinkling of star due to change in refractive index of air with temperature, और जो सेकंड नंबर में लिखा है advance sunrise and delayed sunset. इसको थोड़ा सा डीप में पढ़ लेते हैं क्योंकि इस केवल यही दो मेन फिनोमेना जिससे कभी-कभी आपके को-, बोर्ड के पेपर में या कहीं पर भी तुमसे पूछ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी के भी इंपॉर्टेंट हैं और ये आपको याद रखने हैं कि इनका जो मतलब ये सारे के सारे जो फिनोमेना जो होते हैं इनके पीछे का कारण क्या है, atmospheric refraction है। तो ये वाले मिटा देते हैं और उसके बाद ऊपर के केवल दो पढ़ते हैं डीप से। चलिए जान लेते हैं कि स्टार्स जो है Twinkle करते हैं, झिलमिलाते हैं, चमचमाते हैं, जो कि refraction की वजह से होता है। ऐसा होता कैसे? जैसे मान लो कि इसके लिए एक हम एक्सपेरिमेंट करें, जैसे मान लो कि आपने भट्टी देखी होगी, ठीक है, जैसे मान लो ये भट्टी है, मान लो आपके घर में आँगन में बीचों बीच में भट्टी रखी है। अब आप भट्टी के सामने मान लो इधर बैठ गए, ठीक, तुम इधर बैठ गए और भट्टी जल रही है, यहाँ से क्या हो रही है, भट्टी जल रही है, ये ऊपर की एयर है, भट्टी के ऊपर की क्या है, एयर है, ये एयर है। और यहाँ पर मान लो कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ये मान लो कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा है। अब देखो ये यहाँ पर मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक। अब मान लो तुमने यहाँ से ऑब्जेक्ट, जब भट्टी जल रही थी तो सबको पता है कि भट्टी के ऊपर की एयर क्या होगी, गर्म होगी, और जो अगल बगल की और ज़्यादा एयर होगी वो हल्की सी ठंडी होगी, यानी कि जो तुम्हारे आसपास की एयर है, ठीक है, जो इस ऑब्जेक्ट के आसपास की एयर है वो कैसी है, वो कूल है, ठंडी है।
तुम्हारे आसपास की एयर कैसी है? कूल है। और यहाँ की जो एयर है वो कैसी है? हॉट है, यानी गर्म है। अब देखो यहाँ की एयर हॉट है और तुम्हारे आसपास की जहाँ ऑब्जेक्ट रखा उसके आसपास की एयर कैसी है? ठंडी है। अब जब तुमने इस ऑब्जेक्ट को देखा तो इस ऑब्जेक्ट से जो लाइट है वो कहाँ पहले कूल में थी, जो ऑब्जेक्ट रखा था वो कूल एयर में रखा था, तो कूल एयर में ऑब्जेक्ट की लाइट होते हुए हॉट, फिर हॉट एयर में हॉट एयर से होते हुए फिर तुम्हारे आंखों में गई, फिर तुमने ऑब्जेक्ट को देख लिया। अब देखो यहाँ पर हुआ क्या है कि टेम्परेचर में चेंज हुआ है, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट से लाइट आ रही थी वो पहले ठंडी जगह से आ रही थी, उसके बाद उसका टेम्पर फिर यहाँ का टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा था तो वो वहाँ से होके हुए आई और तुम्हारे आंखों में पड़ी। तो तुम जब ये चीज़ देखोगे तो तुमको लगेगा कि जो ऑब्जेक्ट है वो हल्का सा फ्लिकर कर रहा है, यानी कि झिलमिला रहा है। जब भी तुम देखोगे हॉट एयर से उस ऑब्जेक्ट को तो तुमको लगा कि जो ऑब्जेक्ट है ऐसे ऐसे झिलमिला रहा है या फिर फ्लिकर कर रहा है, ठीक है, चमचमा रहा है, ऐसे तुमको लगेगा देखने में। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट के बगल में ही मान लो तुम्हारा दोस्त खड़ा है, उसको ऐसा कुछ नहीं दिखाई देगा, उसको ऐसा कुछ नहीं दिखाई देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि वो डायरेक्ट कूल एयर में बैठा है और डायरेक्ट यहाँ की एयर कूल है और डायरेक्ट ही उस ऑब्जेक्ट को देख रहा है, तो उसको लगेगा कि ऑब्जेक्ट जैसा है वैसा है, लेकिन तुमको ऑब्जेक्ट झिलमिलाता हुआ दिखाई देगा। क्यों? इसी की वजह से, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट से जो रेज आ रही हैं वो हॉट एयर से होते हुए आ रही हैं, और पहले ऑब्जेक्ट की रेज कहाँ थी? कूल एयर में थी। बस इसी की वजह से क्या हुआ है, तुमको जो है ऑब्जेक्ट झिलमिलाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इसके पीछे का थोड़ा physics से समझते हैं। अब देखो जो हॉट एयर होती है इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो कम होता है, और जब तुम तुम्हारे आंखों के आगे जो एयर है वो कैसी है? कूल है, तो यहाँ का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कैसा है? ज़्यादा है, ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बस टेम्परेचर के साथ, ठीक है, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में चेंज आया है, देखो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव गर्म हुआ था, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम था, तुम्हारे आसपास की जो मतलब एयर है वहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा, क्योंकि एयर तुम्हारे आसपास की ठंडी है, तो टेम्परेचर में क्या है? चेंज है, जिसकी वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में क्या आया है? चेंज आया है। इसीलिए वो वाला ऑब्जेक्ट तुमको कैसे दिखाई दे रहा है? झिलमिलाता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी फ्लिकरिंग कर रहा है, यानी वेवरिंग कर रहा है। बस इसी इसी कॉन्सेप्ट को हम लगा देंगे twinkling of star को समझने में। अब क्या है, स्टार जो है हमसे काफ़ी ज़्यादा दूरी पर हैं। अब स्टार्स काफ़ी ज़्यादा दूरी पर हैं। अब क्या होता है कि अब तुमको एक चीज़ और तुमको कॉमन दिख रही होगी कि जो अपना एटमॉस्फेयर, अर्थ का एटमॉस्फेयर, ठीक है, उसका जो, उसकी जो फिजिकल कंडीशन है वो स्टेशनरी नहीं है। यानी कि कहने का मतलब है कहीं ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो कहीं ज़्यादा ठंडी पड़ रही है, यानी कहीं की एयर कहीं हॉट है तो कहीं ज़्यादा एयर बहुत ठंडी है, ठीक है। तो अपने एटमॉस्फेयर का जो मतलब फिजिकल कंडीशन है वो सेम नहीं है। अब स्टार क्या होते हैं, काफ़ी ज़्यादा दूरी पर हैं। अब वहाँ से जो लाइट आएगी, अब वहाँ से जो लाइट आ रही है वो उस, उसमें कई प्रकार का refraction होने के बाद हमारे आँखों में पहुँचती है। तब हम देखते हैं कि स्टार ऐसे ऐसे झिलमिला रहा है। उसी चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, twinkling of star कहते हैं। यानी कि जैसे मान लो कि ये जैसे मान लो ये पृथ्वी है, ये मान लो कहीं स्टार है अपना छोटा सा, इतना, इतनी दूरी पर है कि हमको एक पॉइंट ऑब्जेक्ट लगता है स्टार, ठीक है। अब देखो वहाँ से जो लाइट आएगी, अब ये अपना एटमॉस्फेयर है, कहीं हॉट एयर है, कहीं कोल्ड एयर है, ठीक है। तो कई जो प्रकाश से मतलब सॉरी जो स्टार से जो लाइट आ रही है वो कई प्रकार के refraction को झेलते हुए हमारे आँखों में जा कर के पहुँचती है, और इसी की वजह से तारा हमको लगता है कि वो झिलमिला रहा है, बस इसी की वजह से, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में चेंज होने की वजह से। क्यों? क्योंकि जो फिजिकल कंडीशन है किसकी, अर्थ के एटमॉस्फेयर की, यानी कि कहीं पर एयर हॉट है तो कहीं पर एयर कोल्ड है, उसी की वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में चेंज होता है, और उस अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में चेंज होने की वजह से जो स्टार से लाइट हमारे आंखों में पड़ती है वो भी हमको अलग-अलग डायरेक्शन से आती हुई प्रतीत होती है, यानी ऐसा लगता है कि स्टार से लाइट आ रही है वो भी अलग-अलग दिशाओं से आ रही है, अलग-अलग डायरेक्शन से आ रही है। क्यों? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में लगातार चेंज होता रहता है। क्यों? क्योंकि अपन अर्थ की एटमॉस्फेयर की फिजिकल कंडीशन सेम नहीं है, इसी की वजह से स्टार जो होते हैं Twinkle करते हुए दिखाई देते हैं। दूसरा है advance sunrise and delayed sunset, इसके बारे में देख लो। देखो advance sunrise and delayed sunset, जैसा कि मैंने आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि जैसे मान लो डायग्राम से समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लो ये अर्थ है, ठीक है, ये क्या है, अर्थ है। अर्थ में मान लो तुम खड़े हो यहाँ पर, मान लो, और ये है हॉरिजन, क्या है, हॉरिजन, ये है हॉरिजन, और तुम मान लो यहाँ पर खड़े हो, और मान लो सवेरे का समय था, तुम चार बजे उठे, ठीक है, और तुमको सूरज तभी तब नहीं दिखाई देगा। ये सन है मान लो यहाँ पर, अभी सूरज नहीं दिखा, तुम टहलने निकले, ठीक है। अब जैसे जैसे तुमको, जब तुमको सबसे पहली बार लगेगा कि सूरज ऊपर उग आया है, यानी कि सन सनराइज हो गया है, लेकिन रियलिटी में उस समय सनराइज हुआ ही नहीं था। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि जब सन जस्ट हॉरिजन के नीचे था, जस्ट हॉरिजन के नीचे, उस समय जो रेज आ रही थी कुछ इस तरीके से तुम्हारे पास आ रही थी, इस तरीके से सन से निकली हुई रेज इस तरीके से तुम्हारे पास आ रही थी। अब अब तुमको मैंने भी जस्ट पहले बताया कि जो सन की रेज है काफ़ी सारा refraction झेलते हुए तुम्हारे आंखों में पड़ेंगी। जब तुम्हारे आंखों में पड़ेंगी तो तुमको लगेगा कि रेज वहाँ से नहीं आ रही है, रेज तो यहाँ से आ रही है, बस इसी की वजह से तुमको लगेगा कि भैया सन तो राइज हो गया है बस, और लेकिन तब राइज नहीं हुआ था। यही है मतलब कि advance sunrise, ठीक है, इसी को हम लोग physics की भाषा में कहते हैं advance sunrise. इसके पीछे का कारण क्या है, atmospheric refraction है। और ये ज़्यादा मतलब इनके इनके बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, बस मात्र दो मिनट का डिफरेंस होता है, मात्र दो मिनट का डिफरेंस। और यही चीज़ कब होती है, जब सन का सेट होता है। अब जैसे मान लो यही सूरज आया, इसे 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 आके चला है इधर इधर, मान लो डूबने वाला हो, तुमको लग गया डूब गया, लेकिन अभी डूबा ही नहीं था, सॉरी तुमको लग गया कि सन जो है वो डूब चुका है, जिसको हम बोलते हैं delayed sunset. Delayed sunset, तुम ठीक है, तुमको लगेगा सन डूब गया, लेकिन सन तो डूबा ही नहीं था, सन डूबे बस इसी की वजह से, atmospheric refraction की वजह से। तो समझ में आ गया होगा कि आपको atmospheric refraction क्या होता है। तो इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्कैटरिंग ऑफ लाइट का कॉन्सेप्ट चालू करेंगे, वहाँ समझेंगे कि लाइट कैसे स्कैटर करती है, टिंडल इफेक्ट क्या होता है, और रेड कलर मतलब डेंजर कलर के रूप में, डेंजर लाइट के रूप में क्यों यूज करते हैं, आसमान नीला क्यों दिखाई देता है, इन सब चीज़ों के बारे में विधिवत चर्चा करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।